हेलो दोस्तों, नमस्कार। Educationgarh चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों आज हम इस video में 2 से 3 अक्टूबर 2020 chhattisgarh daily current affairs संबंधी जितने भी महत्वपूर्ण क्वेश्चन बन सकते हैं सारे क्वेश्चन के बारे में डिटेल से discuss karenge और हर क्वेश्चन से संबंधित इंपॉर्टेंट फैक्ट मैं आपको बताऊंगा, तो आप video को पूरा ध्यान से देखिए। आज का PDF आप हमारे telegram channel से जुड़कर download कर सकते हैं। telegram channel का लिंक video के डिस्क्रिप्शन में दे रखा हूं, वहां से आप हमारे telegram channel से जुड़ सकते हैं। तो दोस्तों चलिए करंट अफेयर सेशन की ओर। हमारा पहला क्वेश्चन है, हाल ही में छत्तीसगढ़ के किस जिले में भगत सिंह की 25 फीट की प्रतिमा स्थापित की जाएगी? इसका सही आंसर है ऑप्शन सेकेंड, दुर्ग जिला। क्वेश्चन के स्पष्टीकरण देखते हैं। 100 फीट से ऊंचे तिरंगा के साये में होगी प्रदेश की सबसे बड़ी भगत सिंह की प्रतिमा। भिलाई सेक्टर 5 स्थित तालाब परिसर में 25 फीट ऊंची प्रतिमा स्थापित की जाएगी। इसका निर्माण युद्ध स्तर पर चल रहा है। निर्माणाधीन शौर्य स्मारक के शहीद ए आजम भगत सिंह की प्रतिमा स्थापित की जाएगी। यह पूरी तरह से गन मेटल यानी मिश्रित धातु का होगा। तांबा, पीतल, कांस्य से समाहित किया गया है और इसका वजन करीब 5 टन होगा। दावा किया जा रहा है कि प्रदेश में कहीं भी भगत सिंह की इतनी बड़ी प्रतिमा स्थापित नहीं है। अब दोस्तों भगत सिंह की प्रतिमा छत्तीसगढ़ के दुर्ग जिले के भिलाई शहर में स्थापित की जा रही। तो अब छत्तीसगढ़ के मैप में देखिए, यह है दुर्ग जिला। दुर्ग जिला के गठन 1906 में किया गया था। दुर्ग जिला का जिला मुख्यालय दुर्ग है। साथ ही दोस्तों दुर्ग एक संभाग भी है। यहाँ से कुछ और इंपॉर्टेंट फैक्ट देखते हैं। दुर्ग शिवनाथ नदी के किनारे बसा है और दोस्तों जो शिवनाथ नदी है यह प्रदेश में सबसे लंबी बहने वाली नदी है, जिसकी लंबाई है 290 किलोमीटर। दुर्ग जिला प्रदेश में सर्वाधिक साक्षर जिला है और यहाँ पर दोस्तों दुर्ग विश्वविद्यालय है, जिसका नाम बदलकर स्वर्गीय हेमचंद विश्वविद्यालय रखा गया। साथ ही दोस्तों यहाँ पर देखिए, यहाँ पर नागपुरा नामक एक स्थल है दोस्तों, जो जैन तीर्थंकर तेईसवें पार्श्वनाथ की यहाँ पर मंदिर स्थापित की गई है। यहाँ पर दोस्तों सर्वाधिक नगरीय जनसंख्या वाला जिला भी दुर्ग है। यह प्रदेश का दूसरा सबसे छोटा जिला है। और दोस्तों प्रदेश का सबसे छोटा जिला कौन सा है? तो दोस्तों छत्तीसगढ़ का 28वां जिला है, जिसका नाम है गौरेला पेंड्रा मरवाही जिला। यह प्रदेश का सबसे छोटा जिला है। और दूसरा सबसे छोटा जिला कौन है? तो ये दुर्ग है। यहाँ दोस्तों जो भिलाई इस्पात संयंत्र है यह दुर्ग जिले के भिलाई में 1955 में स्थापित की गई थी। उस समय दोस्तों भारत में द्वितीय पंचवर्षीय योजना का कार्यकाल था। और दोस्तों जो भिलाई है इसे छत्तीसगढ़ की स्टील सिटी तथा ज्ञान की राजधानी तथा छत्तीसगढ़ की आर्थिक राजधानी आदि का भी संज्ञा प्राप्त कर चुकी है। यहाँ पर दोस्तों उन्नीस सौ पैंसठ में प्रदेश का प्रथम सीमेंट फैक्ट्री, जिसका नाम है जामुल जामुल सीमेंट फैक्ट्री की स्थापना उन्नीस सौ पैंसठ में किया गया था और दुर्ग जिले में औद्योगिक विकास केंद्र बोरई है। साथ ही यहाँ पर कुछ और इंपॉर्टेंट फैक्ट है उनके बारे में जानिए। जैसे यहाँ पर देखिए दोस्तों, से Chhattisgarh state industrial development corporation limited का यहाँ पर दोस्तों औद्योगिक प्रांतीय कार्यालय दुर्ग में स्थापित किया गया दोस्तों। और ये दुर्ग में कहाँ पर स्थापित किया है तो ये भिलाई में। यहाँ पर प्रमुख खनिज जैसे चूना पत्थर यहाँ से नंदनी कुंदनी खदान से प्राप्त होता है। जो दोस्तों यह जो नंदनी खदान है यह विश्व का दूसरा सबसे बड़ा लाइम स्टोन का दोस्तों ये खदान है, लाइम स्टोन अर्थात चूना पत्थर। और दोस्तों ये, ये जो नंदनी है यह एशिया का सबसे बड़ा चूना पत्थर का खदान भी यही है। वासुदेव चंद्राकर कामधेनु विश्वविद्यालय दोस्तों यह दुर्ग के प्रथम पशु चिकित्सा तथा पशु पालन महाविद्यालय अंजोरा दुर्ग में रखा गया है। पहले दोस्तों इसका नाम क्या था? छत्तीसगढ़ कामधेनु विश्वविद्यालय। छत्तीसगढ़ कामधेनु विश्वविद्यालय का नाम बदलकर वासुदेव चंद्राकर कामधेनु विश्वविद्यालय रखने की घोषणा मुख्यमंत्री श्री भूपेश बघेल ने 2000 में 20 में ही किया था। और दोस्तों ये वासुदेव चंद्राकर है, इन्हें छत्तीसगढ़ के चाणक्य के नाम से जाना जाता है। और दोस्तों ये जो वासुदेव चंद्राकर है ये मुख्यमंत्री श्री भूपेश बघेल के राजनीतिक गुरु के नाम से भी इन्हें जाना जाता है। भिलाई में सॉफ्टवेयर तथा टेक्नोलॉजी पार्क का भी स्थापना किया गया है। यहाँ पर एक महत्वपूर्ण गार्डन है जिसका नाम है मैत्री गार्डन। मैत्री गार्डन को रूस तथा भारत की मित्रता का प्रतीक के रूप में देखा जाता है। धर्म जी मोरा राजी फर्टिलाइजर कंपनी कुम्हारी दुर्ग में स्थित है तथा प्रदेश में क्षेत्रफल के वन क्षेत्र तथा प्रतिशत के हिसाब से सबसे छोटा जिला वाला कौन है तो यही दोस्तों दुर्ग है। अर्थात दोस्तों दुर्ग जिले में क्षेत्रफल तथा प्रतिशत के दृष्टि में भी सबसे कम वन दुर्ग जिले में है।
चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, क्योंकि यही हमारा मेहनत का फल होता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में मंत्रालय महानदी भवन में राष्ट्रपिता महात्मा गांधी की प्रतिमा का ऑनलाइन अनावरण किसने किया? इसका सही आंसर है ऑप्शन फर्स्ट मुख्यमंत्री श्री भूपेश बघेल ने मंत्रालय महानदी भवन में राष्ट्रपिता महात्मा गांधी की 150वीं जयंती पर उनका प्रतिमा का ऑनलाइन अनावरण किया। क्वेश्चन का स्पष्टीकरण देखते हैं। राष्ट्रपिता महात्मा गांधी की 150वीं जयंती वर्ष के समापन अवसर पर आज यहाँ मंत्रालय भवन में राष्ट्रपिता महात्मा गांधी की प्रतिमा का अनावरण किया तथा मुख्यमंत्री श्री भूपेश बघेल ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से गांधी प्रतिमा का अनावरण किया। इस अवसर में मंत्रालय भवन परिसर में संस्कृत मंत्री अमरजीत भगत, दोस्तों अमरजीत भगत ये कौन है? संस्कृत मंत्री है हमारे संस्कृति मंत्री अमरजीत भगत तथा यहाँ पर प्रशासनिक अधिकारियों व जन तथा गणमान्य नागरिकों ने महात्मा गांधी की प्रतिमा पर पुष्पांजलि अर्पित कर उन्हें नमन किया। पद्मश्री से सम्मानित भजन गायक श्री मदन चौहान ने बापू के प्रिय भजनों का प्रस्तुत किया तथा कार्यक्रम भजन में गायक पद्मश्री मदन चौहान सम, सम्मानित किया गया। और इस मौके पर योगेंद्र घृतलहरे द्वारा गांधी जी के जीवन आदर्श पर रचित छत्तीसगढ़ी गीतों का संकलन पुस्तिका का भी यहाँ पर विमोचन किया गया। इस क्वेश्चन में देखिए दोस्तों कुछ और इम्पोर्टेंट यहाँ पर मंत्री है उनके बारे में जानिए। जैसे दोस्तों वर्तमान में छत्तीसगढ़ का गृह मंत्री कौन है? तो वर्तमान में छत्तीसगढ़ का गृह मंत्री ताम्रध्वज साहू जी है। और ताम्रध्वज साहू वर्तमान में छत्तीसगढ़ के लोक निर्माण विभाग मंत्री भी ताम्रध्वज साहू जी है। साथ ही दोस्तों यहाँ से एक और क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि छत्तीसगढ़ का प्रथम गृह मंत्री कौन थे? तो दोस्तों छत्तीसगढ़ का प्रथम गृह मंत्री थे नंद कुमार पटेल। नंद कुमार पटेल छत्तीसगढ़ के प्रथम गृह मंत्री थे और इन्हीं के नाम पर अटल बिहारी वाजपेयी विश्वविद्यालय बिलासपुर का विभाजन करके रायगढ़ जिले में स्वर्गीय नंद कुमार पटेल विश्वविद्यालय बनाने की घोषणा राज्य सरकार।
इस क्वेश्चन में
तीसरा ऑप्शन दिया है पंचायत एवं ग्रामीण विकास मंत्री। तो वर्तमान में छत्तीसगढ़ का पंचायत एवं ग्रामीण विकास मंत्री कौन है? तो टी एस सिंहदेव वर्तमान में छत्तीसगढ़ के पंचायत एवं ग्रामीण विकास मंत्री है। और टी एस सिंहदेव वर्तमान में छत्तीसगढ़ के चिकित्सा मंत्री भी यही है। चिकित्सा मंत्री अर्थात दोस्तों स्वास्थ्य मंत्री भी यही है। यहाँ पर दोस्तों अगला ऑप्शन दिया जैसे छत्तीसगढ़ का राज्यपाल। तो दोस्तों वर्तमान में छत्तीसगढ़ का राज्यपाल कौन है? तो सुश्री अनुसुईया उइके जी वर्तमान में छत्तीसगढ़ के राज्यपाल हैं। और इसी से दोस्तों एक क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि छत्तीसगढ़ का प्रथम महिला राज्यपाल कौन है? तो दोस्तों छत्तीसगढ़ का प्रथम महिला राज्यपाल आनंदीबेन पटेल है। प्रथम पूछेगा दोस्तों आनंदीबेन पटेल है, लेकिन छत्तीसगढ़ का प्रथम पूर्णकालिक महिला राज्यपाल कौन है पूछेगा तो सुश्री अनुसुईया उइके जी छत्तीसगढ़ के प्रथम पूर्णकालिक महिला, प्रथम महिला राज्यपाल है। साथ ही दोस्तों छत्तीसगढ़ के प्रथम राज्यपाल कौन थे? तो दोस्तों डी एन सहाय, अर्थात दोस्तों दिनेश नंदन सहाय छत्तीसगढ़ का प्रथम राज्यपाल।
चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए क्योंकि यही हमारा मेहनत का फल होता है।
आप इतने फैक्टर को इस क्वेश्चन से रिलेटेड करके याद रखिए। साथ ही यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किसने बस्तर नोनी कॉल सेंटर और गढ़बो नवा जगदलपुर कार्यक्रम का शुभारंभ किया? इसका सही आंसर है option first doctor Prem Singh Tekam द्वारा बस्तर नोनी कॉल सेंटर और गढ़बो नवा जगदलपुर कार्यक्रम का शुभारंभ किया। क्वेश्चन के स्पष्टीकरण देखते हैं। आदिम जाति कल्याण मंत्री और बस्तर जिले के प्रभारी मंत्री डॉक्टर प्रेम साय टेकाम ने आज वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए कोरोना के संबंध में लोगों की सहायता के लिए स्थापित बस्तर नोनी कॉल सेंटर का शुभारंभ किया।
मंत्री डॉक्टर टेकाम ने कोरोना के संबंध में लोगों की सहायता के लिए स्थापित कॉल सेंटर का सराहना करते हुए कहा कि कोरोना काल में जब पूरा विश्व अपने तरीके के महामारी से लड़ने का कोशिश कर रहा है, वहां हमें भी आगे आने की आवश्यकता है और यहाँ कॉल सेंटर काफ़ी लोगों की समस्याओं को प्रशासन तक पहुंचाने में सहारा बनेगा और जनता के भरोसा दिलाएगा कि शासन, प्रशासन और उनके स्वास्थ्य को लेकर गंभीर तथा तत्पर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पढ़ाने वाला देश का दूसरा संस्थान कौन बन गया है? इसका सही आंसर है option second IIT Bhilai. Question के स्पष्टीकरण देखते हैं। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की पढ़ाई कर, कराने वाला देश का दूसरा संस्थान बनेगा आईआईटी भिलाई। आईआईटी भिलाई में इसी सत्र से artificial intelligence data science programme में बीटेक शुरू होने वाला है। यह प्रोग्राम कराने वाला आईआईटी भिलाई देश का दूसरा संस्थान बन गया है। अभी आईआईटी हैदराबाद में प्लेन आर्टिफिशियल इंटेलिजेंसी के क्लासेस लग रही है। भिलाई में शुरू होने वाले इस कोर्स की खासियत है कि ये आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में डेटा साइंस भी शामिल होगा और इस कोर्स आईआईटी भिलाई के टीम को ने ही डिजाइन किया है तथा यह चार साल का होगा और इसे जेईई एडवांस के परिणाम के बाद छात्र दाखिला के लिए आवेदन कर सकेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में चर्चा में रहा नॉलेज सर्वर ज्ञान गंगा छत्तीसगढ़ के किस जिले से संबंधित है? इसका सही आंसर है ऑप्शन फर्स्ट दंतेवाड़ा जिला से संबंधित है। क्वेश्चन का स्पष्टीकरण देखते हैं। दंतेवाड़ा जिले के गांव और शहर के बच्चों के बीच डिजिटल लर्निंग के अंतर को खत्म करने में दंतेवाड़ा की एक बड़ी शुरुआत की गई है। पढ़ाई के लिए अब दंतेवाड़ा के अंदरूनी गांवों के बच्चों को नेटवर्क तथा डाटा की जरूरत नहीं पड़ रही है। जिला प्रशासन ने इन झंझटों के मुक्ति देने के लिए नॉलेज सर्वर ज्ञान गंगा तैयार कर इसे लॉन्च किया है। बताया जा रहा है कि जल्द ही हल्बी तथा गोंडी में कंटेंट शामिल करने की भी तैयारी कर रही है। कलेक्टर दीपक सोनी ने बताया कि नॉलेज सर्वर का फायदा सिर्फ बच्चों को ही नहीं बल्कि ग्रामीणों को भी मिलेगा। इसे समय समय पर अपडेट भी किया जाएगा और इसके माध्यम से ऑफलाइन रहकर भी जानकारी ली जा सकती है। छत्तीसगढ़ शासन के पढ़ाई तुहर द्वार तथा मोहल्ला क्लास कार्यक्रम चलाया जा रहा है, परंतु दंतेवाड़ा जिले के अंदरूनी क्षेत्र में नेटवर्क की कमी है तथा एवं बच्चों के पास मोबाइल न होने के कारण यह विकल्प प्रारंभ किया गया। अब यह क्वेश्चन छत्तीसगढ़ के दंतेवाड़ा जिले से संबंधित है, तो आप छत्तीसगढ़ के मैप में देखिए, यह है दंतेवाड़ा जिला। दंतेवाड़ा जिला का गठन उन्नीस सौ अंठानवे में किया गया था। दंतेवाड़ा जिला में है बैलाडीला की पहाड़ी, और दोस्तों जो बैलाडीला की पहाड़ी है यहाँ से लौह अयस्क का उत्खनन किया जाता है और यहाँ से जो लौह अयस्क का उत्खनन किया जाता है इसे विशाखापट्टनम बंदरगाह से जापान को निर्यात किया जाता है। और दोस्तों जो दंतेवाड़ा जिला में स्थित बैलाडीला की पहाड़ी है, इसकी सर्वोच्च चोटी कौन है? तो इसकी सर्वोच्च चोटी है नंदीराज की चोटी, जिसकी ऊंचाई है 1210 मीटर और इसी पर्वत से शंखनी नदी का उद्गम होता है। यहाँ पर देखिए दोस्तों, प्रदेश का सबसे छोटा राष्ट्रीय राजमार्ग N H one six three A Dantewada जिला के गीदम से दंतेवाड़ा के मध्य है और इसकी जो लंबाई है ये सिर्फ बारह किलोमीटर है। यहाँ से कुछ और इम्पोर्टेंट फैक्ट को यहाँ पर देखते हैं। यहाँ पर दोस्तों लौह अयस्क बैलाडीला है, इसमें उन्नीस सौ अड़सठ में सर्वप्रथम एन एम डी सी अर्थात national mineral development corporation limited द्वारा खनन का प्रारंभ उन्नीस सौ अड़सठ में किया गया था। यहाँ पर है दंतेश्वरी मंदिर और जगदलपुर है जो एयरपोर्ट है उसका नाम बदलकर दंतेश्वरी माई एयरपोर्ट रखने की अभी घोषणा राज्य सरकार ने की है। दंतेश्वरी मंदिर का निर्माण काकतीय वंशी राजा अन्नमदेव द्वारा किया गया था। और यहाँ पर एक दोस्तों महत्वपूर्ण स्थल है जिसका नाम है बासुर। यहाँ पर छिंदक नागवंशी शासकों की राजधानी थी। प्रसिद्ध यहाँ पर मामा भाचा मंदिर, बत्तीसा मंदिर तथा चंद्रादित्येश्वर मंदिर बासुर में स्थित है। यहाँ पर बोध घाट नदी घाटी परियोजना है जो इंद्रावती नदी पर प्रस्तावित और यह दंतेवाड़ा जिला में स्थित है। आप इतने फैक्ट को इस क्वेश्चन से रिलेटेड करके याद रखिए। यहाँ पर करंट अफेयर सेशन का यह वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइए। धन्यवाद।